नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गणेश चतुर्ती पर गणेश जी से मंचाही मुराद पाने के 6 अचूद चमतकारी उपाए तो आईए अब जानते हैं गजानन गणेश की संकल्प अनुसार साधना करने से विग्न हर्ता बिग्डी बना देते हैं भगवान गणेश स्वयम रिद्धी सिति के दाता वा शुवलाप के प्रदाता हैं वे भक्तों की बाधा संकट रोग दोश को दूर करते हैं दस दिनी गणेश स्थापना काल में गणपती की संकल्प पूर्वक साधना आराधना करने से भग्त को चिंताओं से मुक्ती मिलती हैं एक्षाएं पूर्ण होती हैं मन इस्थिर रहता हैं अन्वा धन के भंडार में बरकत होती हैं और विग्न दूर होकर सभी कारियों में अपार सफलता मिलती है। जैसे कि विवाह के लिए दस दिन तक इस मंत्र का जाप करें। और मंत्र है ओम, गलोम, कणपतिये, नमह। इस मंत्र की ग्यारा माला तथा गणेश इस्तरोत का पाट मित्ते करें। और मोदक का भोग भी लगए। इसके अलावा भूमी प्राप्ति के लिए दस दिन तक संकट नाशन गणेश इस्तरोत एवं रेण मोचन मंगल इस्तरोत के ग्यारा पाट करें। और भवन के लिए 10 दिन तक श्री गणेश, पंचरत्न इस्त्रोत एवं भूवनेश्वरी चालीसा अथ्वा भूवनेश्वरी इस्त्रोत का पाठ करें। इसके लावा संपत्ति प्राप्त करने के लिए दस दिन तक निमित श्री गणेश चाली सा कनधारा इस्त्रोत एवं लक्षमी सूक्त का पाठ अवश्य करने और धन संब्रद्धी के लिए गणेश इस्त्रोत का पाठ तथा कुवेर यंद्र के पाठ के सान ओम श्रीम ओम हीम श्रीम हीम क्लीम श्रीम क्लीम वितेश्वराय नमह मंत्र की ग्यारा माला नित्य दस दिन करें और हम बात करते हैं नोकरी प्राप्त करने के लिए उसके लिए दस दिन विग्णनाशक इस्त्रोत का पाठ अवश्य करें तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप आपको वीडियो में दी गई जानकरी पसंद आई होगी यदि जानकरी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें अपने मित्रों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में जै श्री कृष्णा जरूर मिलते हैं ऐसी ही नई जानकरी के साथ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जै श्री कृष्णा